हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, अपना अपना ख्याल रख रहे होंगे, खुद से बहुत सारा प्यार कर रहे होंगे। एंड डियर, मैं आपसे हमेशा कहती हूँ कि खुद से प्यार करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सेल्फ लव, सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले खुद का ख्याल रखिए, खुद के बारे में सोचिए, देन किसी के बारे में सोचिए। अगर आप ऐसा करेंगे तो पूरी दुनिया में आपसे ज़्यादा लकी, आपसे ज़्यादा खुश इस दुनिया में कोई भी नहीं होगा। तो पहले खुद की कदर करो, उसके बाद दुनिया के बारे में सोचो कि कोई आपके बारे में क्या सोच रहा है, है ना। तो आज है वैलेंटाइन डे, तो happy valentine day डियर। आज पूरा दिन आपके पार्टनर ने आपको क्या सोचा, क्या आपसे कहना चाहते थे, आ, क्या उनकी फीलिंग थी, कैसा दिन उनका पूरा गुजरा आज का, तो वो आज हम इस रीडिंग में आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले मेरे चैनल Deepika tarot point को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है। और डियर, अगर रीडिंग आप लोगों से रेजोनेट होती है तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपसे रेजोनेट हो रही है। आपका एक प्यारा सा कमेंट मुझे बहुत अच्छा लगता है, मुझे समझिए कि मोटिवेट करता है ऐसी ही और वीडियो लाने के लिए, आप लोगों का साथ देने के लिए। तो एक कमेंट तो प्लीज़ ज़रूर कीजिएगा और happy valentine day ज़रूर लिखिएगा डियर। और क्योंकि मैं आपके लिए इतनी प्यारी प्यारी रीडिंग करती हूँ तो यार इतना तो बनता है ना। तो चलिए डियर स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। सब्सक्राइब कर लिया होगा आप लोगों ने जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया था अब तक। और चलिए स्टार्ट करते हैं। <clears throat> ओके, देखिए डियर, आपके पार्टनर की फुल डे फीलिंग आज बहुत ज़्यादा इमोशनल रही है। आप में से बहुत से लोग ऐसे हैं जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं और काफ़ी टाइम से आप दोनों, आप लोगों का ना बिल्कुल जैसे कि ना कॉल है ना मैसेज है, कुछ भी नहीं है, नो, बिल्कुल नो कॉन्टैक्ट है। या फिर आ, ये कह सकते हैं कि आप दोनों एक दूसरे को देखते भी नहीं, देखे हुए भी बताना कितने दिन हो गए हैं, है ना। तो वो ही सब इस मुझे शो हो रहा है। तो आप लोगों के जो पार्टनर है ना, उन्होंने आपको इतना मिस किया है आज, इतना ज़्यादा अकेलापन उनको महसूस हुआ है, क्योंकि उन्हें ऐसा लग रहा था कि कहीं ना कहीं आप उनके लिए वैलेंटाइन डे पर एक्शन ज़रूर लेंगे, बट आपकी तरफ से इतना अच्छा एक्शन नहीं लिया गया है या फिर आप लोगों ने लिया ही नहीं है। कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने एक्शन लिया ही नहीं है। आपने कितनी बार सोचा, बार बार अपना फ़ोन चेक किया, इसी तरह आपके पार्टनर ने भी बार बार अपना फ़ोन चेक किया कि कहीं आप एक्शन लेंगे या फिर वो आप भी चाहते थे कि वो एक्शन लें, लेकिन आप दोनों में से किसी ने कोई भी एक्शन नहीं लिया है। आप सोचते रहे कि वो एक्शन लेंगे, वो सोचते रहे कि आप लेंगे। तो इसी तरह आप दोनों में से किसी ने भी कोई एक्शन नहीं लिया, लेकिन जिस तरह आपने आज का दिन बहुत ज़्यादा सैडनेस के साथ आ, गुजारा है अपने पार्टनर की याद में, सेम सिचुएशन उधर भी है। नो कॉन्टैक्ट जिन लोगों का है ना, उनके पार्टनर की हालत बहुत बुरी रही है, पूरे दिन अकेलापन सबसे ज़्यादा महसूस किया है, दूसरे पर्सन को देखकर जेलिसी फील की है और अपनी किस्मत को कोसा है कि आप आखिर उनके अंदर कैसी क्या कमी रह गई थी, ऐसा क्या हुआ जो आप दोनों इतने दूर हो गए, है ना। उस टाइम को कोस रहे थे जब उनसे इतनी गलतियां हुई थी जिसकी वजह से आपको उन्हें छोड़ना पड़ा या आपको मूव ऑन करना पड़ा या आपको उनसे अलग होना पड़ा।
उस टाइम को बहुत ज़्यादा कोस रहे हैं। एंड उन्हें पता था कि जैसे कि आप दोनों के बीच में थर्ड पार्टी भी थी जिसकी वजह से आप दोनों अलग हुए। तो उस थर्ड पार्टी को भी बहुत ज़्यादा कोस रहे हैं कि इस बंदे की वजह से, इस इंसान की वजह से हम दोनों अलग हुए हैं, है ना? तो बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहे हैं, बहुत ज़्यादा इमोशनल रहे हैं। और जिन लोगों का थोड़ा बहुत आज आप जैसे कि आप में से बहुत से लोग ऐसे जिनका थोड़ा बहुत तो कांटेक्ट है और वो बंदे जो हैं, वो पर्सन जो है ना, वो भी यार आपको लेकर बहुत ज़्यादा मिस किया है। कितनी बार कांटेक्ट करने की कोशिश की, लेकिन ईगो के कारण बिकॉज़ आप में से कुछ लो, लोग ऐसे हैं जिनके पर्सन के अंदर बहुत ईगो है यार। तो ये पर्सन आपके जो है ना वो अपनी ईगो को साइड में रखना चाहते थे आपके साथ लाइफ में आगे बढ़ना चाहते थे लेकिन वो नहीं कर पाए। आ, नहीं कर पाने की वजह जो थी ना वो सिर्फ़ यही है कि ईगो है और वो चाहते थे कि आप एक्शन लें लेकिन अभी तक आपने कोई एक्शन नहीं लिया था इसलिए वो अभी साइलेंट हैं। लेकिन उनका दिन भी बहुत बुरा गया है। ओके और जो लोग जिनकी लाइफ में न्यू पर्सन आने वाले थे किसी वजह से अभी तक बहुत से लोग ऐसे हैं आप में से जो वेट था कि वो कोई न्यू पर्सन आप लोगों की लाइफ में आ रहे हैं लेकिन अभी नहीं आए हैं तो you don't worry dear because बहुत पॉजिटिव कार्ड आ रहा है सिंगल लोगों के लिए। उनकी लाइफ में बिल्कुल न्यू पार्टनर की एंट्री हुई है लेकिन अभी तक आपको समझ नहीं आया है कि वो कौन है। लेकिन जल्दी आपके सामने उस पर्सन की एंट्री होने वाली है सिंगल लोगों के लिए है। आपका आने वाला समय बहुत अच्छा है, बाकी के दिन बहुत अच्छे हैं। आपके पार्टनर अपनी ईगो साइड में रखकर आपके साथ लाइफ में आगे बढ़ने के बारे में सोच रहे हैं। जिन लोगों का नो कॉन्टैक्ट चल रहा है वो आ, किसी भी तरह कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं अपने पार्टनर से, आपकी लाइफ में एंट्री करना चाहते हैं, आपके साथ अपना टाइम बिताना चाहते हैं। उन्हें मतलब कि बस ये समझिए कि वो आज बहुत ज़्यादा बेचैन रहे हैं, बहुत ज़्यादा। उन्होंने पास्ट को लेकर जो पास्ट में आप दोनों ने समय बिताया ना उसको बहुत ज़्यादा याद किया है। आपको लेकर सपने देखे हैं कि काश अगर आप होते तो वैलेंटाइन डे इस तरह सेलिब्रेट करते आ, या फिर ऐसे करते, इस तरह करते, मतलब कि एक अलग ही प्लानिंग उन्होंने की है आपको लेकर। लेकिन अभी उन्होंने सोच लिया है कि वो एक्शन लेंगे और नेक्स्ट वैलेंटाइन डे तक सब कुछ ठीक करेंगे और सब आप सब दोनों मिलकर वैलेंटाइन डे सेलिब्रेट करोगे। तो वो बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, उनकी एनर्जी बहुत अच्छी आ रही है और उनकी थिंकिंग बदल रही है आपको लेकर, लेकिन इमोशनली रहे हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं जो रोए भी हैं। रीडिंग रेजोनेट हुई हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you dear, thank you very much.